नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? I hope आप सब मजे में ही होंगे। दोस्तों आज की वाली वीडियो काफ़ी ज़्यादा धमाकेदार होने वाली है because आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को पांच ऐसे गवर्नमेंट स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जो कि यहाँ पे धमाकेदार dividend and quarterly results announce करने जा रहे हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर इन्हीं पांच स्टॉक्स की मैं आप लोगों को पूरी डिटेल्स दूंगा, बताऊंगा यहाँ पे किस डेट्स को क्या क्या चीज़ें अनाउंस करने जा रहे हैं एंड साथ ही साथ मैं बताऊंगा इनके करंट स्टॉक प्राइसेस क्या चल रहे हैं। तो चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप इस वीडियो को एंड तक देखना है, कहीं पे भी स्किप मत करना, because अगर आप इस वीडियो को कहीं पे भी स्किप करोगे तो आप काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिस कर जाओगे इन्हीं पांच गवर्नमेंट स्टॉक्स के बारे में, जो कि पर्सनली मैं नहीं चाहता यहाँ पे आप कोई भी इन्फॉर्मेशन मिस करो, इसलिए इस वीडियो को एंड तक देखना एंड कहीं पे भी स्किप मत करना। चलिए दोस्तों अभी के भी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बताता हूं आपको कौन से पांच गवर्नमेंट स्टॉक्स जो कि आने वाले टाइम में धमाकेदार dividend and quarterly results announce करने जा रहे हैं। चलिए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है ONGC and company का current stock price currently one hundred and thirty one rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी यहाँ पे dividend and quarterly results announce करने जा रही है एंड इसी रिलेटेड कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है ट्वेल्थ ऑफ नवंबर को। एंड इस बोर्ड मीटिंग के अंदर हमें ये तो पता लगेगा ही लगेगा कि कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट्स कैसे हैं एंड साथ ही साथ में कंपनी यहाँ पे डिविडेंड भी अनाउंस करेगी जिसकी वैल्यूज और जो डेट्स होंगी वो हमें बोर्ड मीटिंग के वक्त ही पता लग जाएंगी। चलिए बात करते हैं अगले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है rec ltd एंड कंपनी का current stock price currently ninety six rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस किया फाइव रुपीज पर स्टॉक के हिसाब से एंड इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो एट्थ ऑफ नवंबर की होने वाली है। तो अब अगर आपको इस स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके डिविडेंड का बेनिफिट मिल पाए तो आपको इस स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि एट्थ ऑफ नवंबर से पहले पहले परचेस करना होगा। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है Coal India एंड कंपनी का current stock price currently two hundred and forty rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी यहाँ पे dividend and quarterly results announce करने जा रही है एंड इसी रिलेटेड कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग भी ऑर्गेनाइज करी है सेवन्थ ऑफ नवंबर को। बोर्ड मीटिंग के अंदर हमें क्वार्टरली रिजल्ट्स तो पता लगेंगे ही लगेंगे कैसे हैं एंड साथ ही साथ में कंपनी यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस करेगी जिसकी वैल्यूज और डेट्स हमें बोर्ड मीटिंग के दिन ही पता लग जाएंगी या फिर उसके अगले दिन यहाँ पे हमारे पास में इंटीमेशन आ जाएगा। चलिए बात करते हैं अगले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है power finance corp and company का current stock price currently one hundred and eleven rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है टेंथ ऑफ नवंबर को एंड यहाँ पे जो पर्पस होने वाला है वो Financial Results के लेके होने वाला है। मतलब हमें पता लग जाएगा कंपनी के फाइनेंशियल्स कैसे हैं, मतलब जो रिसेंट क्वार्टर के रिजल्ट्स हैं वो कंपनी के कैसे आए हैं, जिसके हिसाब से आप कंपनी के स्टॉक्स के अंदर में ट्रेडिंग कर सकते हो। चलिए बात करते हैं हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है Indian Oil corporation and company का current stock price currently sixty eight rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है एंड इस कंपनी ने भी यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है एंड यहाँ पे जो डेट होने वाली है बोर्ड मीटिंग है वो ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अक्टूबर की होने वाली है एंड जो पर्पस रहने वाला है वो Financial Results को लेकर रहने वाला है। मतलब हमें कंपनी के लास्ट क्वार्टर के रिजल्ट्स यहाँ पे पता लग जाएंगे कि कंपनी की परफॉर्मेंस कैसे रही है and last to last quarter के हिसाब से कंपनी ने यहाँ पे कितनी ग्रोथ करी है या फिर अगर डिक्रीज हुआ है तो कितना डिक्रीज हुआ है। साथ ही साथ में हम इसी जो रिजल्ट्स होंगे इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे ट्रेड ले पाएंगे इनके स्टॉक्स के अंदर, तो उस हिसाब से आप यहाँ पे इसको अपनी वॉच लिस्ट के अंदर ऐड कर सकते हो। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, यही पांच स्टॉक्स थे जो कि गवर्नमेंट स्टॉक्स हैं जिन्होंने यहाँ पे धमाकेदार dividend and financial results announce करने की घोषणा करी थी। अब अगर आपको वीडियो अच्छा लगा वीडियो को जरूर से लाइक कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, because Fino Media के अंदर आपको स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.